Atul and Nishant start a business by investing 8400 and 11,400 respectively, but Atul left the business after 8 month. आठ महीने बाद क्या होता है, अतुल बिजनेस को छोड़ के चला जाता है। सिर्फ अतुल छोड़ता है, निशांत निशांत क्या है, कंटिन्यू करता है। तो आपको यहाँ फाइंड आउट करना है कि डिफरेंस बिटवीन द प्रॉफिट, और जो दोनों प्रॉफिट कमाया ना उस दोनों का आपको यहाँ डिफरेंस बताना है। और एक और यहाँ कंडीशन दिया गया है कि टोटल प्रॉफिट यहाँ आपका एंड ऑफ द ईयर, मतलब एक साल के अंत में आपका एंड ऑफ द ईयर यहाँ है, एक साल के अंत में दोनों का प्रॉफिट गिवन है। तो देखिए आपको पता होता है क्या, इन्वेस्टमेंट इनटू टाइम पीरियड, ये क्या होता है, प्रॉफिट होता है। इन्वेस्टमेंट आप जितना आप पैसा आप इन्वेस्ट किए हैं और टाइम पीरियड कितने दिनों के लिए, कितने महीने या साल के लिए आप किए हैं, ये दोनों का प्रोडक्ट करते हैं तो क्या निकल जाता है, प्रॉफिट निकल जाता है। तो यहाँ हम लिख लेते हैं, ऊपर में अतुल लिख लेते हैं, ए फॉर अतुल और एन फॉर निशांत। तो देखिए अतुल कितना इन्वेस्टमेंट किया, 8400, और निशांत कितना किया, 11400। अतुल कितना आठ महीने बाद चला जाता है तो एट मंथ के लिए किया है ये इन्वेस्टमेंट, और निशांत कितना किया है, एंड ऑफ द ईयर, मतलब ये कंटिन्यू रहा है, मतलब ये बारह महीना तक किया है। तो और आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये क्या होगा, ये दोनों का रेशियो कितना निकल के आएगा, eight twenty eight ratio fifty seven. तो ये क्या निकल के आया है, ये प्रॉफिट ऑफ अतुल है और ये क्या प्रॉफिट ऑफ निशांत है, क्योंकि ये देखिए इन्वेस्टमेंट और टाइम पीरियड का प्रोडक्ट क्या होता है, प्रॉफिट होता है। तो यहाँ प्रॉफिट ऑफ अतुल आ गया, प्रॉफिट ऑफ निशांत आ गया, और दोनों को ऐड कर देंगे तो जो कुल प्रॉफिट कितना हो जाएगा, 85। और हमारा यहाँ टोटल प्रॉफिट भी दिया है तो 85 यहाँ किसके बराबर यहाँ हो गया आपका, 17,000 के बराबर हो गया। तो यहाँ से आप एक का वैल्यू निकालेंगे तो एक कितना आ जाएगा, 200 आ जाएगा। तो आपको यहाँ क्या निकालना है, दोनों का प्रॉफिट का डिफरेंस। तो देखिए दोनों का प्रॉफिट का डिफरेंस यहाँ क्या कितना है, ट्वेंटी फिफ्टी सेवन में आप ट्वेंटी एट माइनस कर दीजिएगा तो ये टोटल ये दोनों का डिफरेंस कितना है यहाँ पर, ये कितना है डिफरेंस, 29। तो यहाँ से आपको 29 का वैल्यू निकालना है तो 29 में आप निकाल दीजिए, कितना निकल के आ जाएगा, 5800 यहाँ इसका आंसर निकल के आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए A takes 15 days more times taken by B to finish the work. Means तो ए क्या होता है कि बी जितना दिन में काम करता है उसके कंपेयर में ए 15 दिन ज़्यादा काम कर, मतलब टाइम लेता है। <clears throat> तो ए और ये है बी, मान लेते हैं कि बी के द्वारा एक दिन में काम किया जाता है तो ए के द्वारा एक्स प्लस 15 दिन में काम किया जाएगा टोटल काम।
ये हो गया। फिर क्या है कि ए बी दोनों मिलकर complete the work in ten days, A plus B ये दोनों मिलके कितने दिन में कर रहे हैं, दस दिन में कर रहे हैं, टेन डेज में कर रहे हैं। तो यहाँ आपको फाइंड आउट करना है कि ए अकेला इस काम को कितने दिन में कर सकते हैं। तो देखिए ए को इतना दिन लग रहा है, बी को इतना दिन लग रहा है, ए तीन दोनों को मिला के दस दिन लग रहे हैं। तो यहाँ से हमको एक दिन में निकालेंगे कि वन डे वर्क, यहाँ क्या होगा, वन डे वर्क, एक दिन में ए के द्वारा कितना किया जाएगा। तो आपको एक दिन का वर्क निकालना है तो इसको अपोजिट कर दीजिए, रेसिपी मतलब इसको अपॉन में कर दीजिए। कैसे होगा, one upon x plus five. इसी तरह बी का भी एक दिन का वर्क निकालिए तो कितना हो जाएगा, वन अपॉन एक्स, और दोनों मिलकर एक दिन में कितना करेगा, वन अपॉन टेन। तो देखिए हम ये कह सकते हैं कि ए के द्वारा एक दिन में काम किया गया एक इंडिविजुअल, फिर बी के भी द्वारा दोनों का इंडिविजुअल काम किया गया, एक दिन में दोनों मिलके जो काम किया दोनों क्या होगा, बराबर होगा। मीन्स तुम ये कह सकते हैं एक्स प्लस फिफ एक्स प्लस यहाँ फिफ्टीन होगा, एक्स प्लस फिफ्टीन और प्लस वन बाई एक्स, ये ए का एक दिन का है, ये बी का एक दिन का है, is equal to one by ten. ये ए प्लस बी दोनों का मिलकर के एक दिन का, ये दोनों बराबर होगा। तो यहाँ से आप x का वैल्यू निकालिएगा, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आएगा, उसे आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो यहाँ से x का वैल्यू निकल के कितना आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। तो <clears throat> आप फिफ्टीन पुट कीजिएगा तो ए बी में पुट कीजिएगा तो फिफ्टीन आ जाएगा, ए में पुट कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, थर्टी डेज। मीन्स ए इस काम को कितने दिन में कर लेगा, थर्टी डेज में कंप्लीट कर लेगा। यहाँ से इसका आंसर निकल के आ जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए a boat which has speed of five kilometre per hour in still water. Means तो देखिए बोट को हम लोग बी से मान लेते हैं, इसका स्पीड कितना है, फाइव किलोमीटर पर आवर है। Cover one kilometre up stream path in fifteen minutes. ये बोट है, देखिए डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। तो ये कितना किलोमीटर, एक किलोमीटर ट्रैवल कर रहा है अप स्ट्रीम में। मीन्स तो इस अप स्ट्रीम आप समझिए क्या होता है कि धारा के मतलब बोट का स्पीड जिधर है अपोजिट है उसका धारा के स्पीड चाल। तो यहाँ दोनों के क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। तो यहाँ क्या लिखेंगे, B speed of boat minus C. और ये कितने दिन देर में कवर करता है, पंद्रह मिनट। फिफ्टीन यहाँ लिख लेते हैं। देखिए मिनट में है तो इसको हम आवर में बदलने के लिए क्या करेंगे, सिक्सटी से डिवीजन करेंगे। ऐसा क्यों किए, क्योंकि यहाँ बी का वैल्यू हमको किलोमीटर पर आवर में गिवन है तो हमको भी यहाँ आवर में चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ से आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो वन अपॉइंट फोर आ जाएगा। तो यहाँ से आप बी का वैल्यू यहाँ फाइव पुट कीजिएगा, तो यहाँ से आपको एक नया एक जो सी है, सी का जो अननोन है ये सी निकल के आ जाएगा, वन आ जाएगा। स्पीड ऑफ करंट जिसको हम लोग यहाँ रिप्रेजेंट किए हैं, स्पीड ऑफ करंट सी से रिप्रेजेंट किए, ये कितना निकल के आ जाएगा, वन निकल के आ जाएगा, इतना वन किलोमीटर पर आवर। तो आपको क्या फाइंड आउट करना है कि how much distance it cover, कितना वो डिस्टेंस कवर करेगा one hour forty five minutes in down stream. तो देखिए डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। तो स्पीड क्या, देखिए दोनों डाउन स्ट्रीम में है तो दोनों का स्पीड को हम लोग क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, बी प्लस सी। तो बी कितना है फाइव और सी कितना है वन, तो यहाँ फाइव प्लस वन करेंगे तो कितना हो गया सिक्स, इंटू टाइम क्या है one hour forty five minute. तो देखिए वन आवर को वन लिख लेंगे, फोर्टी फाइव मिनट को आपको आवर में चेंज करने के लिए क्या है सिक्सटी से डिवीजन करेंगे। तो यहाँ से आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो कितना आ जाएगा थ्री अपॉइंट फोर, तो four, four into one four plus three मतलब सेवन अपॉइंट फोर, यहाँ से ये आ जाएगा इसका टाइम। तो यहाँ आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये कितना निकल के आ जाएगा टेन पॉइंट फाइव किलोमीटर, यहाँ से इसका डिस्टेंस निकल के आ जाएगा इसका आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए a train moves at a speed of one zero eight kilometre per hour passes a platform and a bridge. Means तो ऐसा समझिए कि एक कोई ट्रेन है जो एक सौ आठ किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है, तो किसी प्लेटफॉर्म को कितने देर में पास कर रही है, अट-, पंद्रह सेकंड में, बट किसी ब्रिज को कितने में कर रही है, अठारह सेकंड में। If the length of the platform is fifty percent of the length of bridge, means जो लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म है, लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म है क्या है, fifty percent of the length of bridge. तो देखिए लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म को हम एल पी मान लेते हैं, फिफ्टी परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू की जाए तो वन अपॉइंट टू क्या लेंथ ऑफ ब्रिज, बी से ब्रिज ले लेते हैं, लेंथ ऑफ ब्रिज है। तो length of platform upon length of bridge ये कितना निकल के आ जाएगा, वन अपॉइंट टू का यहाँ रेशियो आ जाएगा। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स अपॉन टू एक्स, इसका रेशियो हम ऐसे भी लिख सकते हैं। तो देखिए अब हम इसे कैसे फाइंड आउट करते हैं, आपको यहाँ क्या निकालना है, लेंथ ऑफ ट्रेन। देखिए लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म भी नहीं निकालना, लेंथ ऑफ ब्रिज भी नहीं निकालना है, आपको लेंथ ऑफ ट्रेन निकालना है। तो देखिए पहले के अनुसार क्या था कि देखिए एक ट्रेन प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है, तो जब प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है तो आपको दोनों को डिस्टेंस लेना पड़ता है, लेंथ ऑफ ट्रेन भी लेना पड़ता है प्लस लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म, दोनों का डिस्टेंस को ऐड करते हैं तो हमको क्या निकल जाता है, डिस्टेंस निकल जाता है। और ट्रेन का स्पीड क्या है वन जीरो एट, इसको हम क्या करेंगे मीटर पर सेकंड में चेंज कर देंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि यहाँ सेकंड टाइम हमको सेकंड में दिया है, इंटू फिफ्टीन। यहाँ से आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये कितने निकल के आ जाएगा, ये अठारह से छः, छः पचे तीस, प-, छः पचे तीस, और ये कितना निकल के आ जाएगा पंद्रह छः का देखिए अठारह छक एक सौ आठ, छः पच्चीस तीस और पंद्रह तीन पैंतालीस, मतलब ये कितना निकल के आ जाएगा, फोर फिफ्टी आ जाएगा। ये आपका क्या निकल गया, इक्वेशन नंबर वन। इसी तरह इक्वेशन टू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, देखिए अब ब्रिज को क्रॉस करना है तो लेंथ ऑफ ट्रेन, अब भी देखिए कोई ट्रेन अगर प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर दे तब भी हम लेंथ ऑफ ट्रेन और प्लेटफॉर्म दोनों लेते हैं, ब्रिज में भी यही लेते हैं, बस कंडीशन पोल हो या एक मैन हो उसका हम लोग नहीं लेते हैं, सिर्फ लेंथ ऑफ ट्रेन लेते हैं। तो length of train plus length of bridge, speed तो आपका सेम ही रहने वाला है, इंटू फाइव बटा एटीन इंटू एटीन सेकेंड। तो यहाँ से आप इसे सिंप्लीफाई कीजिए तो ये कितना निकल के आ जाएगा, फाइव फोर्टी। ये इक्वेशन क्या आ गया, टू आ गया। देखिए आप यहाँ से इस दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व कीजिएगा तो देखिए लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म की जगह आप एक्स रख दीजिए, लेंथ ऑफ ब्रिज की जगह टू एक्स रख दीजिए। तो यहाँ से आप ये वैल्यू यहाँ पुट कीजिएगा तो लेंथ ऑफ ट्रेन दोनों में कॉमन है, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से आपको एक्स का वैल्यू कैसे निकलेगा, देखिए हम क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं, यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, तो ये length of train length of train cancel out, length of platform कितना है एक्स है, लेंथ ऑफ ब्रिज कितना टू एक्स है, तो एक्स माइनस टू एक्स जाएगा तो माइनस एक्स बचेगा। इसी तरह यहाँ भी आप माइनस कीजिएगा तो कितना बचेगा, नाइन्टी माइनस नाइन्टी, तो माइनस माइनस कैंसिल आउट हो गया, तो एक्स का यहाँ कितना निकल के आ गया वैल्यू नाइन्टी। अब देखिए आपको फाइंड आउट क्या करना है, लेंथ ऑफ ट्रेन। तो देखिए यहाँ से लेंथ ऑफ अगर प्लेटफॉर्म इसमें पुट कर देते हैं तो हमको लेंथ ऑफ ट्रेन निकल जाएगा। तो एक्स का वैल्यू यहाँ पुट कीजिए, एक्स क्या है, ये हमारा लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म है, तो 90 पुट कीजिए तो 450 में से 450 में से हम पहले क्वेश्चन पुट करते हैं तो माइनस लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म निकाल देते हैं, कितना निकला 90 माइनस कर देते हैं तो ये कितना निकल के आ जाता है 360 मीटर। ये क्या हो गया, लेंथ ऑफ ट्रेन हो गया, यहाँ से ये इसका आ गया आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए A sold article at a loss of 50% B. देखिए मान लेते हैं ये ए है ये बी है। ए ने किसी आर्टिकल को 15% लॉस पे बेचा, सपोज इसके पास 100 का था, इसने बेचा कितने में, 15% नुकसान हो गया 100 पे, तो 100 में आप 15% निकालिएगा तो 15 आएगा, और 100 में 15 माइनस कर दीजिए तो फिर कितना हो जाएगा, 85 में बी को बेचा। फिर B sold this article C, B ने सी को बेच दिया विदाउट एनी प्रॉफिट या लॉस, मतलब ये जितना है खरीदा 85 में खरीदा, 85 में सी को बेच दिया, 85 में ही बेच दिया। If C bought it from B at a price rupees कितना, 408 रुपये मिल गया, मीन्स 85 आपका किसके बराबर हो गया, 408 के बराबर हो गया। तो what price would A sell The article to B gain profit 36%। Means आपको यहाँ क्या निकालना है कि ए बी को पहले तो नुकसान में यहाँ बेचा था 15%, अब ये <coughs> अगर 36% प्रॉफिट में बेचा तो कितने में बेचा। तो देखिए ए का 100 था, अगर 36% पर बेचेगा तो 136 हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए 85 का वैल्यू कितना है 408, तो यहाँ से एक का वैल्यू निकालेंगे तो 408 अपॉन 85। इसी तरह यहाँ से 136 का वैल्यू निकाल लीजिएगा तो 408 अपॉन 85 इंटू 136, और आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो यहाँ से आपको 652.8 इसका आंसर निकल के आ जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए इन ए बैरल, कोई एक बैरल है, बैरल है कितना है, मतलब कोई एक कंटेनर मान लीजिए कितने 56 लीटर का है। इसमें वॉल्यूम ऑफ मिल्क, मिल्क और वाटर है। तो देखिए मिल्क कितना है साढ़े बासठ परसेंट। तो देखिए साढ़े बासठ परसेंट का आपको फ्रैक्शन वैल्यू आपको आना चाहिए। तो देखिए साढ़े बारह, साढ़े बासठ परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है फाइव अपॉन एट। हम कैसे पता किए, देखिए वन बाई <coughs> सॉरी, देखिए वन बाई एट का कितना होता है साढ़े बारह परसेंट, साढ़े बारह परसेंट होता है। अगर आप साढ़े बारह को अगर आप पाँच में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये साढ़े बासठ हो जाता है। तो यहाँ से हम इसी को यहाँ भी आप पाँच से मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ भी पाँच से, तो ये साढ़े बासठ परसेंट हो जाएगा और ये इधर हो जाएगा। तो यहाँ से साढ़े बासठ परसेंट का आपका फ्रैक्शन वैल्यू क्या आया है फाइव अपॉन एट आया है। मीन्स तो देखिए पूरे एट मिक्सचर में मिल्क कितना पाँच है, मिल्क कितना है पाँच है, तो वाटर कितना होगा आठ में से पाँच चला गया तो तीन क्या होगा वाटर होगा। ये टोटल एट हो गया। और एट किसके बराबर है फिफ्टी सिक्स लीटर के बराबर है, फिफ्टी सिक्स लीटर के बराबर है। तो यहाँ से आप एक का वैल्यू निकालिएगा तो एक का कितना निकल के आ जाएगा सेवन लीटर। अब देखिए आगे बढ़ते हैं तो if the mixture required to make eighty five point seven percent of the milk, देखिए पहले ही आपका मिल्क इतना था फर्स्ट के अनुसार, अब क्या है मिल्क को कितना बनाना है आपको eighty five point seven percent, seven one percent, तो eighty five point seven percent, seven one percent का फ्रैक्शन वैल्यू आप निकालिएगा तो क्या होगा। तो देखिए आपको अगर ऐसा कभी भी सौ के करीब हो ना तो आप क्या करिए सौ से घटा के आप देख लीजिए। देखिए अगर आप अगर सौ से आप घटाते हैं, अगर सौ में आप एट्टी फाइव घटाते हैं तो आपको अप्रॉक्स फोर्टी पॉइंट टू नाइन के लगभग आएगा, तो forty two, fourteen point two nine percent आएगा। ये इसका फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है वन अपॉन सेवन, ये क्या हो गया वन अपॉन सेवन। तो आप इसमें क्या कीजिए एट्टी सेवन निकालना है तो वन में से आप वन अपॉन सेवन माइनस कर दीजिए, तो ये कितना निकल के आ जाएगा इसका फ्रैक्शन वैल्यू सिक्स अपॉन सेवन इसका फ्रैक्शन वैल्यू निकल के आ जाएगा। कि क्या निकल के आ जाएगा, सिक्स अपॉन सेवन। मीन्स क्या है कि <coughs> टोटल मिक्सचर सेवन है, सेवन में छः पार्ट क्या मिल्क बनाना है, छः पार्ट मिल्क बनाना है तो वाटर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो देखिए यहाँ वाटर तीन था, यहाँ एक हो गया। तो ये क्या होता है, देखिए इस केस में क्या होता है कि आपने मिल्क में आपने एडिशन सब्सट्रैक्शन करना है तो आप मिल्क में कीजिए, वाटर में तो आपने कुछ छेड़खानी नहीं किया, तो वाटर जो यहाँ रहेगा वही यहाँ भी रहेगा। तो हमको दोनों जगह क्या करना पड़ेगा, वाटर को सेम करना पड़ेगा, क्योंकि हमने मिल्क ऐड किया वाटर नहीं। तो यहाँ से वाटर को सेम करने के लिए क्या करेंगे, इसमें हम पूरे में तीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, अठारह हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ भी तीन और यहाँ भी तीन। अब ये दूसरा इक्वेशन ये हो गया, इसे आप कैंसिल आउट कर दें, इसका कोई मतलब नहीं है। तो देखिए ये क्या हो गया, पाँच से अठारह हो गया मिल्क। देखिए आप देखिए पाँच से अठारह ये कितना बढ़ा, पाँच से अठारह ये कितना बढ़ा, ये कितना हो गया, तेरह बढ़ा, ठीक है, तेरह बढ़ा, कितना बढ़ा, तेरह बढ़ा। तो यहाँ आपको क्या फाइंड करना है कि how much more amount of pure milk needed to added, कितना हम इसमें प्योर मिल्क ऐड करें कि हमारा जो नेक्स्ट जो मिक्सचर है एटीन रेशियो थ्री में <coughs> बन जाए। तो देखिए एक का ऑलरेडी हम लोग सेवन लीटर वैल्यू निकाल चुके हैं, तो यहाँ हमको थर्टीन हम ऐड किए हैं, तो थर्टीन में आप यहाँ वैल्यू निकाल देंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह सत्ते इक्यावन लीटर हम इसमें और ऐड करेंगे तो हमको ये मिक्सचर यहाँ ऑब्टेन हो जाएगा। ये आ गया इसका आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए if the simple interest on a certain sum of money at a 15% per annum for 2 years is 8100, means कोई भी एक सर्टेन सम है, हमको सम पता नहीं है, उसका एस आई कितना है, 8100 है। तो लेट हम सम को पी मान लेते हैं, पी कोई सम होगा, और आर कितना है, 15 है, टी कितना है, 2 साल के लिए अपॉन 100। ये मैंने एस आई का फॉर्मूला लिखा है। एस आई का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, एस आई बराबर P R T upon hundred. तो देखिए ये क्या है, सिंपल इंटरेस्ट है, ये प्रिंसिपल है, ये रेट है, ये टाइम है, ये मैंने फॉर्मूला यहाँ लिखा है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। यहाँ से हमको क्या निकालना है, पी निकालना है। तो इसको आप सिंप्लीफाई कीजिए तो यहाँ से पी कितना निकल के आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन थाउजेंड आ जाएगा। यहाँ से पी निकल गया। फिर आगे बढ़ते हैं कि what is the compound interest on the same sum two years at the same rate of interest. मतलब इस सम पे हमको देखिए ऐसा है, हमको ये आठ हज़ार एक सौ रुपया मिला था, इसी सम पे हमको सी आई कितना मिलेगा ये आपको बताना है। तो देखिए दो साल के लिए अगर सी आई आपको निकालना है कंपाउंड इंटरेस्ट का टू इयर्स का, तो आपका एक फार्मूला होता है X plus Y plus X into Y upon hundred. ये पहले साल का, ये दूसरे साल का, यहाँ दोनों का मल्टीप्लाई करके हंड्रेड कर दीजिए। तो देखिए पहले साल का फिफ्टीन है, दूसरे साल का <coughs> ऑल्सो फिफ्टीन और प्लस ये दोनों का मल्टीप्लाई कीजिए तो two two five upon hundred. तो यहाँ से आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये कितना निकल के आ जाएगा, थर्टी टू पॉइंट टू फाइव इतना परसेंट आपको सी आई है, कंपाउंड इंटरेस्ट है। एस आई दो साल का आपका कितना हो गया, पंद्रह दूनी तीस परसेंट, लेकिन सी आई दो साल का कितना हो गया, बत्तीस पॉइंट टू पर टू फाइव परसेंट। तो आप सत्ताईस हज़ार को यहाँ सत्ताईस हज़ार का आप thirty two point two five percent आप निकाल दें तो इसे आप सिंप्लीफाई कीजिएगा, यहाँ ये दशमलव हटा के नीचे जीरो और परसेंटेज हटा के भी नीचे जीरो, तो यहाँ से आप तीन जीरो तीन जीरो कैंसिल आउट कर दीजिए और इसे आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो यहाँ से मैं ऊपर यहाँ आंसर लिख देता हूँ, ये कितना निकल के आ जाएगा eight seven zero seven point five, यहाँ से इसका सी आई निकल के आ जाएगा इस अमाउंट पे। एस आई देखिए आप यहाँ ऑब्जर्व एक चीज़ कीजिए, देखिए एस आई कितना आया इक्यासी सौ रुपया, लेकिन सी आई उतना ही अमाउंट का कितना है आपको आठ हज़ार सात सौ सात रुपया आपको अप्रॉक्स आया है। मीन्स आप खुद देखिए आपको, आपको लगभग छः सौ सात रुपया का क्या हुआ है, इंक्रीमेंट हुआ है सी आई लगने से। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए the cost price of a hard disk is, देखिए किसी हार्ड डिस्क का सी पी कितना है बत्तीस सौ है और एस पी कितना है तैंतीस सौ है। यहाँ आपको प्रॉफिट परसेंट बताना है। तो देखिए कितने का प्रॉफिट हो गया, सौ का प्रॉफिट हो गया, कितने पे हो गया बत्तीस सौ पे हो गया। तो आप इसे सौ पे निकाल लें, जीरो से जीरो कैंसिल आउट, और इसे आप सिंप्लीफाई कीजिएगा तो three and one one upon eight percent यहाँ से इसका प्रॉफिट परसेंटेज निकल गया, ये हो गया आंसर। तो आशा करते हैं दोस्तों आप सभी को समझ में आया होगा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।